आज हम आपको एक ऐसी कहानी बताने जा रहे हैं जिसमें बागिन ने अपने बच्चों को बचाने के लिए एक शक्तिशाली बाग से ऐसी लड़ाई लड़ी कि उसे देखने वालों के रोंटे खड़े हो गए जी हैं प्रतक्षदर्शी, वनकर्मी और कुछ पर्यटकों ने यह बताया कि पांच जन्वरी को बाग बागिन की बढ़न रोंटे खड़े कर देने वाली थी तिन-तिन महा के चार शावकों का बागिन का मुह ऐसा था कि वह नो साल के हट्टे कट्टे बाग पर साड़े छे साल की बागिन तूट पड़ी दोनों में जम कर लड़ाई हुई और यह लड़ाई धाई घंटे तक चेली बाग के शरीर पर घाव हो गए और बागिन भी गंबीर रूप से घायल हो गई लेकिन बागिन का कमाल देखिए कि उसने बाग को अपने बच्चों की तरफ बढ़ने नहीं दिया और कुल मिलाकर हारकर जब बाग दूसरी ओर चला गया तब वनकर्मियों दुआरा लहु लहान बागिन का इलाज किया गया नमस्कार दोस्तों अगर आपने अभी तक हमें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे घमासान से जोड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे